नमस्कार, CG news plus 24 में आपका स्वागत है। सबकी बात सच के साथ। तो चलिए रुक करते हैं आज की प्रमुख खबर पर।
महाराष्ट्र में CM का नाम फाइनल, केंद्रीय मंत्री ने दो और चार कदम पीछे हटने का क्यों दिया उदाहरण? महाराष्ट्र में बम्पर सीटें जीतने के बाद भी भाजपा नेतृत्व के लिए मुख्यमंत्री की गुत्थी सुलझने का नाम नहीं ले रही है। इस बीच सीएम चेहरे को लेकर केंद्रीय मंत्री रामदास अठावले का बयान सामने आया है। आठवले ने कहा कि महाराष्ट्र विवाद जल्द खत्म होना चाहिए। बीजेपी आला कमान ने फैसला किया है कि देवेंद्र फडणवीस को सीएम बनाया जाए, लेकिन एकनाथ शिंदे नाखुश हैं। केंद्रीय मंत्री ने देवेंद्र फडणवीस का उदाहरण देते हुए बताया कि एकनाथ शिंदे को दो कदम पीछे हट जाना चाहिए, जैसे देवेंद्र फडणवीस चार कदम पीछे हट गए और उनके नेतृत्व में एकनाथ शिंदे को काम करना चाहिए। सीएम या कम से कम एक केंद्रीय मंत्री, पीएम मोदी और केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह इस बारे में जरूर सोचेंगे और कुछ फैसले जल्दी लेने चाहिए। हमें एकनाथ शिंदे के सत्तावन विधायकों की जरूरत है। रामदास आठवले ने आगे कहा कि हमें एकनाथ शिंदे और उनके सत्तावन विधायकों की बहुत जरूरत है। जल्दी समझौता होना चाहिए और कैबिनेट को चाहिए बड़े विश्वास के साथ विस्तार किया जाए। अठावले ने मांग की कि उनकी पार्टी को भी कैबिनेट में एक मंत्री पद मिलना चाहिए। अठावले ने कहा कि मैंने ऐसी ही मांग देवेंद्र फडणवीस से की है। सीएम फेस को लेकर क्या बोले संजय राउत? महाराष्ट्र के सीएम चेहरे पर शिवसेना यूबीटी सांसद संजय राउत का भी बयान सामने आया है। उन्होंने कहा कि सीएम का फैसला केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह और पीएम नरेंद्र मोदी करेंगे। एकनाथ शिंदे और अजीत पवार अपनी पार्टियों के लिए फैसले खुद नहीं ले सकते। राउत ने तंज कसते हुए कहा कि शिंदे और अजीत पवार अमित शाह और पीएम मोदी के गुलाम हैं और बीजेपी की उप कंपनियां हैं। फिलहाल बीजेपी के पास बहुमत है, वो बहुमत के लिए एकनाथ शिंदे और अजीत पवार की पार्टियों को तोड़ सकते हैं। मेरे हिसाब से तो देवेंद्र फडणवीस ही सीएम होंगे।
खबरों में अब तक के लिए बस इतना ही। फिर होगी आपसे मुलाकात ऐसी किसी बड़ी और खास खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए CG news plus 24।